Hi, this is Jogandar Singh and you are watching Class 9 Chapter 1 Real Numbers Example No. 20 This example is related to rationalization of the denominator थोड़े different questions हैं, पहले आपने कभी देखे नहीं होंगे तो इनके लिए आप careful रहिए Otherwise इस तरह के questions में maximum students की वोल marks less करवा के ही आते हैं या तो वो लोग ध्यान नहीं देते हैं इस चीज के उपर की exactly इसका process क्या है और या फिर वो समझना नहीं चाहते है चलिए तो पहले इसे हम carry कर लेते हैं यह हमने question carry कर लिया और इसी चीज को हमने फिर से यहाँ पर लिख लिया इसके साथ क्या apply करना है वो हम देखेंगे लेकिन यह हमने right में रख लिया मेरे last videos के अंदर मैंने आपको clearly समझाया था कि rationalization means denominator में जितनी भी under root के sign है किसी भी तरह से उनको eliminate कर दो but actual question की जो value है वो आपकी change नहीं होनी चाहिए that means 1 upon 7 plus 3 root 2 आपको मिला है तो final value आपकी यही रहनी चाहिए आप अगर उसको solve करेंगे cutting करेंगे या divide करेंगे कुछ भी करेंगे तो so denominator में a plus b जैसी situation हमको मिली हुई है यहाँ पर केवल a minus b जैसा हमको कुछ मिल जाए तो हमारा result हमको कुछ इस तरह का मिल जाएगा a square minus b square जहाँ पर a square किया और b square किया तो a की जगे पर या b की जगे पर जो भी हमारा under root का sign था square की वज़े से वो under root का sign हमारा cancel हो जाता है तो हमें देखना सिर्फ यह होता है कि यहाँ पर अगर हमारे पास plus का sign है तो यहाँ पर minus के sign के साथ उपर नीचे same चीज multiple कर दो और यहाँ पर अगर हमारे पास minus का sign है तो यहाँ पर plus का sign लगा दो that's it और जो चीज हम नीचे apply कर रहे है denominator में same चीज हमको numerator में भी apply करनी पड़ेगी ताकि हमारी actual question की value change ना हो हमारा final value, simplified value हमारी वही रहे जो हमको examiner ने दी है तो चलिए हमारी language क्या होगी multiplied by 7 minus 3 root 2 upon 7 minus 3 root 2 यहाँ पर हमारे पास plus का sign था इसलिए हमने minus का sign यूज किया अगर हमारे पास minus का sign होता तो हम plus का sign यूज करते सिर्फ इतना सा दिमाग में रखो और denominator की सारी की सारी figures सारे numbers as it is हमको यूज करने होते हैं केवल sign change हो जाएगा plus है तो minus minus है तो plus चलिए तो इसको apply कर लेते हैं हम यह 7 minus 3 root 2 upon 7 minus 3 root 2 simplification के लिए हम क्या करेंगे numerators आपस में multiple होते हैं और denominators आपस में multiple होते हैं so numerator में तो हमारे पास one के साथ एक bracket multiple हो रहा है तो one के साथ तो चाहे जो multiple कर लो वही result में आएगा तो हमारा यह जो bracket है वो as it is हमारा result में आगया numerator में 7 minus 3 root 2 और denominator में हमारे पास क्या है first bracket में a plus b और second bracket में a minus b जैसी design है हमारे पास तो a plus b into a minus b हमारा formula क्या होता है a square minus b square तो हम इसको apply करते हैं a हमारा यहाँ पर 7 है b हमारा है 3 root 2 पूरा 3 root 2 हमारा b है तो हमने क्या किया इसे apply कर दिया a square minus b square की form में numerator हमारा as it is है इसको हम carry कर लेते हैं यहाँ पर right में denominator में यहाँ पर ध्यान से देखो यह जो 7 square है हमारा यह हो गया 49 और यह जो minus है यह as it is carry उसके बाद यह जो 3 है यह बना 9 और root 2 बना हमारा 2 यहाँ पर mistake बिलकुल नहीं करना क्योंकि पूरे bracket के उपर square है और bracket के उपर square का मतलब होता है अंदर की हर चीज़ पर square apply होता है 7th और 8 दोनों class में आपने यह चीज़ बढ़ी है यह इस तरह से होता है देखो a, b, अगर bracket के अंदर है उपर square है तो आप उपर का square distribute कर सकते हो a square into b square practically हमने यही किया है 3 और root 2 दोनों के अंदर इस square को distribute कर दिया और finally हमारी value क्या आती है नीचे denominator में 49 minus 9 into 2 numerator में calculation करने के लिए हमारे पास कुछ भी नहीं है 7 minus 3 root 2 इसको हम तभी calculate कर सकते है जब root 2 की value निकालके उसे हम 3 से multiple करें और बाद में 7 में से minus कर दें otherwise इसे हम as it is carry करेंगे यह देखो हमने इसे carry कर लिया और denominator में हमारे पास 49 minus 9 into 2 है तो इस 9 into 2 को हम apply कर देते है 49 minus 18 यह बिल्कुल मत भूलना कि आपका purpose है rationalization करना denominator का और rationalization का मतलब होता है under root का sign आपको cancel out करना है नीचे से under root की सारी चीजें आपको गायब करनी है धीरे धीरे तो अब जो सामने है हमारे उसमें denominator में किसी तरह का कोई under root नहीं है 49 minus 18 तो इसको answer के according कैसे लिखेंगे हमारा question जो था उसका answer यही तो है बस नीचे हमको calculation बाकी है चलिए हम इसे answer के लिए लिखते हैं यह हमारा हुआ 7 minus 3 root 2 upon 31 that means हमको यह जो question मिला था 5 upon root 3 minus root 5 इसका answer हमारा हो गया यह यह अपना 7 minus 3 root 2 upon 31 so that this is our required answer दोस्तों I hope आपको वीडियोज पसंद आ रहे होंगे और जब पसंद आ रहे हैं तो एक like तो बनता है मुझे भी motivation मिलता है इससे नए हो तो subscribe करें और अगर पुराने हो तो notification bell को press करो so that मेरे वीडियोज टाइमली आपको notify होते रहें and yes, share these video with your friends चलिए आज के लिए इतना ही thanks for watching